तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ झटपट से बनने वाला गाजर, मूली और हरी मिर्च का अचार। आप तुरंत ही बना के इसे तुरंत खा सकते हैं, बहुत टेस्टी होता है। भटूरे के संग आप इसे खाएं, पूरी के साथ आप इसे खाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। ये मैंने मूली और गाजर को इस तरीके से लंबे लंबे टुकड़ों में कट करके ले लिया है। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा मोटे पीसेस के नहीं बनाने हैं। और जो इसका पीला वाला पार्ट है ना गाजर का, इसको हम हल्का हल्का निकाल लेंगे। ये हमने कट कर लिया है। अब हम अचार बनाने के लिए मसाला तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने दो चम्मच ली है सरसों, काली वाली सरसों, और एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच साबुत जीरा और एक चम्मच धनिया लिया है साबुत। इसके साथ ही आधा चम्मच मैंने पीली वाली सरसों ली है और 10 से 15 दाने मैंने काली मिर्च के लिए हैं। मसाले को थोड़ा सा हल्का सा भून लेना है जब तक कि मसालों में से हल्की हल्की खुशबू ना आने लगे। इसके बाद जब मसाले थोड़ा सा भुन जाएंगे तो हम इसमें डालेंगे मेथी दाना और अजवाइन। मेथी को और अजवाइन को आप लास्ट में ही डालें क्योंकि मेथी जल्दी भुन जाती है। अगर मेथी जल्दी ज़्यादा भुन जाएगी तो कड़वी हो जाएगी। ये हमने मिक्सर जार में डाल के इसका पाउडर बना के तैयार कर लिया है। एकदम दरदरा पाउडर हमें बनाना है। तो अब मैंने गैस में कढ़ाई को रख लिया है। इसमें मैंने डाला चार चम्मच सरसों का तेल। तेल के गर्म होते ही मैंने इसमें डाली हींग, सौंफ और जीरा डाला हुआ है। आधा आधा चम्मच ही मैंने यहाँ पर लिया है और आधा चम्मच अजवाइन डाली हुई है और आधा चम्मच से भी कम मैंने यहाँ पर थोड़े मेथी के दाने डाले हुए हैं। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे ये गाजर, मूली और हरी मिर्च जो हमने कट करके पहले से ही रखी हुई है। अब हमें दो से तीन मिनट के लिए गाजर और मूली को तेल के संग थोड़ा सा पकाना है। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ा सा इसका जो कच्चा टेस्ट है ना वो ख़त्म हो जाना चाहिए। बस दो से तीन मिनट के लिए ही हम इसे मिक्स करते हुए थोड़ा सा पका लेंगे। इधर मैंने सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे मसाला, जो हमने अचार का मसाला बना के तैयार किया है वो हम इसमें ऐड कर लेंगे। सारा ही मसाला मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया है, बस तीन से चार चम्मच मैंने यहाँ पर मसाले को ऐड किया है। बाकी का मसाला आप और भी अचार बनाने में यूज़ कर सकते हैं। मसाले को हमें बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि एक एक गाजर और मूली में ना मसाले की कोटिंग बहुत अच्छी तरीके से हो जाए। अब मैंने इसमें डाला दो चम्मच नमक और एक चम्मच यहाँ पर मैंने विनेगर डाला हुआ है। विनेगर डालने से इसकी लॉन्ग लाइफ बहुत ज़्यादा हो जाती है। मिक्स कर लेंगे। ये हमारा गाजर, मूली और हरी मिर्च का अचार बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। बस थोड़ा सा ठंडा होने के बाद आप इसे तुरंत ही खा सकते हैं या फिर आप इसे जार में भर के छः से सात महीने तक खा सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसमें विनेगर का यूज़ किया है। अब हम इसे साफ़ सुथरे जार में भर देंगे। कांच के जार में ही इसे डालें और जो जार है ना वो बिल्कुल साफ़ सुथरा होना चाहिए। और जब भी आप इसे निकालें तो जो चम्मच का यूज़ करें वो बिल्कुल सूखी होनी चाहिए और साफ़ होनी चाहिए। ये हमारा गाजर मूली का चटपटा अचार बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।